हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं question number 41 supporting material का। uh, ये क्वेश्चन हमारा बेस्ड था linear equation in two variables पे, ठीक है। क्वेश्चन का स्टेटमेंट है A and B are two points 150 kilometre apart on a highway. A और बी दो पॉइंट है 150 मीटर किलोमीटर के एक highway के एंड पे, ठीक है। Two car start with the different speed from A and B at same point, same point मतलब सेम टाइम पे, सेम टाइम पे दो कार ए और बी पॉइंट से स्टार्ट हो रही है अलग अलग स्पीड से। If they move in same direction, अगर वो सेम डायरेक्शन में जाती हैं, they meet in in 15 hour, वो 15 घंटे बाद मिलती हैं। If they move in opposite direction, ठीक है, they meet in 1 hour. अब अपोजिट डायरेक्शन का मतलब उन दोनों की तरफ, अगर अलग अलग तरफ जाएंगे तो मिलेंगी नहीं कभी, ठीक है, उनकी तरफ, एक दूसरे की तरफ मतलब, तो वो एक घंटे बाद मिलती है। देन फाइंड द स्पीड, दोनों की स्पीड फाइंड करनी, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं, let let speed of car start from point A, इसको हमने मान लिया x किलोमीटर पर आवर, ठीक है। इसी तरीके से speed of car start from point B is y kilometre per hour, ठीक है। अब पहला केस उसने दिया है, सपोज करो ये हमारे पास पॉइंट ए हो गया और ये हमारे पास 150 किलोमीटर के बाद ये आ गया पॉइंट बी। अगर मान लो यहाँ से जो कार स्टार्ट हुई है, ठीक है, और एक कार यहाँ से स्टार्ट हुई है, अगर वो सेम डायरेक्शन में जाती हैं तो मान लो इस कार ने इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया और इस कार ने इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया और वो यहाँ पे जाके मिल जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे जो कार स्टार्ट हुई थी वो थी एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, यहाँ से जो कार स्टार्ट हुई थी वो ही थी वाई किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। अब इसने बोला है, मान लो ये पॉइंट हो गया पी, ठीक है, इसने बोला है कितने घंटे बाद मिली है, 15 घंटे बाद, ठीक है, 15 आवर्स बाद। तो देखो स्पीड इज इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम, तो वो डिस्टेंस इज इक्वल टू होगा स्पीड इनटू में टाइम। भाई अगर कोई कार एक्स की स्पीड से ट्रेवल कर रही है तो 15 घंटे में वो 15x डिस्टेंस कवर करेगी, 15 इंटू एक्स, ठीक है ना। तो मतलब ये जो आपके पास है डिस्टेंस ये हो जाएगा 15x, ये पूरा, ठीक है। और इसी तरीके से जो कार वाई की स्पीड से ट्रेवल कर रही है वो 15 घंटे में 15 वाई डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, मतलब ये डिस्टेंस हो गया 15 वाई और ये हमारे पास हो गया 15x, ठीक है। अब देखो ए पी कितना है, 15x है, बी पी कितना है, 15 वाई से, और ए बी कितना है, 150 है। अगर ए पी में से बी पी माइनस करूँगा तो ए बी आ जाएगा, मतलब ए पी माइनस का B P is equal to A B आ जाएगा। अब ये टोटल कितना है, 15x, और ये कितना है, ये कितना है, 15 वाई, equal to A B कितना है? 150। अब यहाँ से 15 कॉमन लेंगे तो आएगा x minus y is equal to 150। 15 से इसको काटेंगे तो आएगा x minus y is equal to 10। तो ये हमारी आ गई इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। अब उसके बाद इसने क्या बोला था, अगर वो सेम डायरेक्शन में जाती हैं तो वो एक घंटे बाद जाके मिल जाएंगी। अब दूसरा केस, दूसरे केस में देखो, मान लो ये आपके पास ए और ये बी, यहाँ से जो कार स्टार्ट हुई है वो एक्स की स्पीड से है, यहाँ से जो कार स्टार्ट हुई है वो वाई किलोमीटर पर आवर की स्पीड से है, ठीक है ना। अब मान लो यहाँ पे जाके मिलती है पॉइंट क्यू पे, ठीक है, कितने घंटे में, एक घंटे बाद। ये डिस्टेंस तो हमारा कितना है, 150 किलोमीटर। अब एक घंटे में अगर कोई एक्स की स्पीड से कार चल रही है तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, वन एक्स मतलब कि एक्स, और ऐसे ये कितना ट्रेवल करेगी, वन वाई मतलब कि वाई। तो अब यहाँ पे A Q plus Q B is equal to A B हो जाएगा, A Q plus Q B is equal to A B हो जाएगा, ठीक है। अब x plus y is equal to हो गया 150, ये हो जाएगी इक्वेशन सेकंड। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, देखो by equation first and second x plus y is equal to 150, x minus y is equal to 10, ये माइनस प्लस माइनस इससे कट गया, y plus y is two y is equal to 140, y आ गया 140 अपॉन में टू इज सेवेंटी, वाई की वैल्यू 70 आ गई। अब इसको पुट कर देंगे इन इक्वेशन 1 या 2 में, यहाँ पुट करेंगे सेकेंड, तो यहाँ पे आएगा 1 में x माइनस का 70 इज इक्वल टू 10, तो x इज इक्वल टू आ गया 80, ठीक है। इसका मतलब कि speed of, speed of car start from A is x थी, तो x का मतलब 80 किलोमीटर पर आवर, और speed of car start from B is y मतलब 70 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया इसका।